SBT News में आपका स्वागत है और पेश है इस वक्त राजस्थान और श्रीगंगानगर हनुमानगढ़ जिले की बड़ी खबरें। भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो ने राजस्थान पुलिस आवासन निर्माण निगम लिमिटेड के एक्सईएन व एईएन को शनिवार को सवा लाख रुपए की रिश्वत लेते रंगे हाथों गिरफ्तार किया है। फिलहाल घूसखोर दोनों अधिकारियों से एसीबी टीम पूछताछ कर रही है। एसीबी की अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक चंचल मिश्रा ने बताया कि रिश्वत लेते आरोपित गिरजार सिंह चाहर निवासी कृष्णा नगर कालवाड़ रोड झोटवाड़ा और अशोक कुमार वर्मा निवासी श्री कल्याण नगर करतारपुरा फाटक महेश नगर को गिरफ्तार किया गया है। इन लोगों ने बिलों के भुगतान में रिश्वत मांगी थी। जयपुर नगर निगम चुनाव में टिकट वितरण को लेकर विधायकों में अंदर खाने चल रही नाराजगी अब खुलकर बाहर आने लगी है। टिकट वितरण में अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी की ओर से नियुक्त पर्यवेक्षकों की ओर से हस्तक्षेप करने से नाराज विधायकों ने अब उनके खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। विधायकों ने इसकी शिकायत अब मुख्यमंत्री अशोक गहलोत से की है। शुक्रवार को देर रात मुख्यमंत्री आवास पर जयपुर के विधायकों की बैठक हुई, जिसमें प्रभारी मंत्री शांति धारीवाल, परिवहन मंत्री प्रताप सिंह खाचरियावास, विधायक अमीन कागजी, रफीक खान, गंगा देवी और जयपुर से सांसद का चुनाव लड़ चुकी ज्योति खंडेलवाल भी शामिल हुई। राजस्थान में शनिवार को मेघ गर्जन के साथ कई हिस्सों में बारिश हो सकती है। मौसम विभाग ने अनुमान जारी करते हुए कहा है कि प्रदेश के कई हिस्सों में अगले दो घंटों में बारिश हो सकती है। मौसम विभाग की माने तो जालोर और बाड़मेर जिले में कई स्थानों पर गरज के साथ आज हल्की बारिश होने की संभावना है। जानकारी के मुताबिक प्रदेश के छह जिलों में येलो अलर्ट जारी किया गया है। मौसम विभाग ने राजधानी जयपुर सहित बांसवाड़ा, चित्तौड़गढ़, डूंगरपुर, प्रतापगढ़, सिरोही और उदयपुर के लिए येलो अलर्ट जारी किया है। पूरी दुनिया कोरोना वायरस से भयभीत और परेशान है, लेकिन हमारे देश के नेता तो इस कोविड पीरियड में भी राजनीति करने से बाज नहीं आ रहे। ये नेता भीड़ में जाने के लिए हमेशा तैयार रहते हैं, चाहे फिर वे खुद भी क्यों ना कोरोना वायरस से संक्रमित हो। कुछ ऐसा ही मामला राजस्थान में सामने आया। यहाँ पर एक नेता ने कोरोना संक्रमित होने के बाद भी भीड़ में जाकर लोगों से मिलने जुलने का काम किया। कोरोना संक्रमित नेताजी का नाम ओम प्रकाश हुडला है। वे दौसा जिले में महवा विधानसभा सीट से निर्दलीय विधायक हैं। कहा जा रहा है कि ओम प्रकाश हुडला की कोरोना रिपोर्ट 15 अक्टूबर को पॉजिटिव आई थी और इनका पूरा परिवार भी कोरोना पॉजिटिव आया है। इसके बावजूद वे घर से बाहर घूम रहे हैं और साथ ही वे लोगों से मिलजुल भी रहे हैं। राजस्थान लोक सेवा आयोग ने कृषि अधिकारी एवं कृषि अनुसंधान अधिकारी भर्ती में विज्ञापित पदों की संख्या को बढ़ा दिया है। जो उम्मीदवार अभी तक आवेदन नहीं किए हैं, उन्हें आवेदन का एक और मौका दिया गया है। आयोग ने इन पदों की संख्या को भी तिरसठ से बढ़ाकर सत्तानवे कर दिया है। आरपीएससी द्वारा ऑफिशियल वेबसाइट पर बुधवार 15 अक्टूबर को जारी अपडेट के अनुसार इन पदों के लिए इच्छुक उम्मीदवार 20 अक्टूबर से आयोग के एप्लीकेशन पोर्टल के माध्यम से आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करने की अंतिम तिथि 3 नवंबर निर्धारित की गई है।
प्रख्यात कृष्णधाम भगवान सांवलिया सेठ के मंदिर में लॉकडाउन के बाद खुले मंदिर के दूसरे भंडार से तीन करोड़ चौदह लाख पचास हजार रुपए की राशि निकली है, जबकि मंदिर के भेंट कक्ष में बीस लाख पांच हजार तीन सौ तिरासी रुपए अलग से प्राप्त हुए। इसके साथ ही पांच बोरों में छोटे बड़े नोट व पांच टब की रेजगारी की गणना बाकी है। मंदिर मंडल कार्यालय से मिली जानकारी के अनुसार गुरुवार को राजभोग आरती के बाद प्रातः साढ़े ग्यारह बजे भगवान सांवलिया सेठ का भंडार खोला गया। राज्य सरकार ने शुक्रवार देर रात अट्ठावन तहसीलदार और 122 नायब तहसीलदारों के तबादले कर दिए हैं। इस संबंध में राजस्व मंडल अजमेर ने आदेश जारी किए हैं। पंचायत चुनाव संपन्न होने और नगर निगम चुनावों के पहले यह बड़ी तबादला लिस्ट सामने आई है। हालांकि आचार संहिता की पालना की वजह से इनमें किसी भी अधिकारी का फेरबदल जयपुर, जोधपुर और कोटा जिले में नहीं किया गया है। आदेश के अनुसार दयानंद रुयल को रावला में तथा विनोद कुमार को पीलीबंगा में तहसीलदार लगाया गया है। जोधपुर में रेलवे की ओर से 20 अक्टूबर से फेस्टिवल स्पेशल ट्रेनों का संचालन शुरू किया जा रहा है। इसमें बाड़मेर-ऋषिकेश एक्सप्रेस भी चलेगी। रेलवे ने पूर्व में चल रही रेगुलर ट्रेन में लूनी का ठहराव हटा दिया है और इससे लूनी वालों को जोधपुर आकर यात्रा करनी होगी। गौरतलब है कि पश्चिमी राजस्थान के लोग ऋषिकेश एक्सप्रेस में हरिद्वार तक धार्मिक आयोजन के लिए यात्रा करते हैं, लेकिन रेलवे ने इस ट्रेन में यात्रियों को नहीं, खुद का ध्यान रखा है। जयपुर में नगर निगम के लिए प्रत्याशी चयन को लेकर कांग्रेस में बवाल मच गया है। जयपुर के विधायकों ने अपने पसंदीदा टिकटार्थी का पैनल देने से साफ इनकार कर दिया है। उन्होंने नाम देने की बजाय पार्टी से सीधे सिंबल देने की मांग की है ताकि वे अपने मन मुताबिक प्रत्याशी को चुनाव में उतार सकें। एआईसीसी सचिव एवं पर्यवेक्षक ने विधायकों की यह मांग मानने से इनकार कर दिया। विधायकों के एकजुट होने के बाद तीन विधानसभा क्षेत्रों में पार्टी प्रत्याशी रहे नेताओं ने भी पर्यवेक्षकों को चेतावनी दी कि उनके पैनल में से नाम काट गए तो ठीक नहीं होगा। नतीजन विवाद इस कदर बढ़ा कि मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने रातों रात सिविल लाइन स्थित अपने सरकारी निवास पर बैठक बुलाकर सभी से चर्चा की और अब प्रदेश प्रभारी अजय माकन से चर्चा होगी। सरकारी नौकरी के लालच में दोस्त के साथ मिलकर पिता की हत्या की साजिश करने वाले पुत्र व आरोपी दोस्त दोनों को सुखेर थाना पुलिस ने गिरफ्तार किया। टेलीफोन से मिली सूचना के मुताबिक बेदला पुलिया के पास किसी व्यक्ति ने एक मोटरसाइकिल सवार के सिर में पत्थर मारकर घायल कर दिया। इस पर टीम मौके पर पहुंची और जहां प्रार्थी राकेश पिता खूब शंकर पालीवाल निवासी नाकोड़ा मकान नंबर तेरह एस कालका माता रोड उदयपुर से बताया कि वह मोटरसाइकिल से घर जा रहा था।
और अब खबरें श्रीगंगानगर हनुमानगढ़ जिले की। कोरोना काल के बीच शनिवार से शारदीय नवरात्र प्रारंभ हो गए हैं। आज से घट स्थापना के बाद अगले नौ दिन तक मंदिरों और घरों में मां दुर्गा की आराधना का दौर चलेगा। कोरोना के साय के बावजूद मंदिरों की भव्य सजावट की गई है। पर्व को लेकर श्रद्धालुओं में खासा उत्साह है। सुबह से ही लोग अपने घरों पर घट स्थापना कर मंदिरों में माता रानी के दर्शन को पहुंच रहे हैं। कोरोना के कारण भक्तों को सोशल डिस्टेंस के साथ मास्क पहने होने पर ही मंदिर में प्रवेश दिया जा रहा है। श्रीगंगानगर में महाराजा अग्रसेन जयंती पर शनिवार को अग्रवाल समाज की अनेक संस्थाओं ने कार्यक्रम आयोजित कर युग प्रवर्तक को याद किया। अग्रवाल सभा में महाराजा अग्रसेन की जयंती पर अग्रसेन नगर स्थित अग्रवाल धर्मशाला में महाराजा अग्रसेन की प्रतिमा पर तिलक और माल्यार्पण कार्यक्रम का आयोजन किया गया। अग्रवाल सभा के महासचिव नरेश बड़ोपलिया ने बताया कि कोविड 19 से बचाव के दृष्टिगत सादगी पूर्वक संक्षिप्त रूप में आयोजित इस कार्यक्रम में संरक्षक बनवारी लाल गोयल, अग्रवाल सभा के कार्यवाहक अध्यक्ष नरेश गुप्ता के नेतृत्व में अग्रबंधुओं ने महाराजा अग्रसेन की प्रतिमा पर तिलक लगाकर माल्यार्पण किया। शिव चौक पर महाराजा अग्रसेन चैरिटेबल ट्रस्ट की ओर से महाराजा अग्रसेन की मूर्ति पर माल्यार्पण समारोह का आयोजन किया गया। समिति के पदाधिकारियों सहित समाज के अनेक पुरुषों और महिलाओं ने महाराजा अग्रसेन की मूर्ति पर पुष्प अर्पित किए। हनुमानगढ़ जंक्शन थाना के बाजार क्षेत्र में बीती रात सात जगहों पर आग लगाने के आरोपी को पुलिस ने दबोच लिया। आगजनी के बाद से पुलिस इस आरोपी की तलाश कर रही थी। थाना प्रभारी नरेश घेरा ने बताया कि गुरुवार देर रात अढ़ाई बजे जंक्शन के बाजार क्षेत्र में आग लगने की सूचना मिली थी। मौके पर जाकर देखा तो अलग अलग सात जगहों पर आग लगी हुई थी। फायर ब्रिगेड की मदद से पुलिस ने आग पर काबू पाया। इस आगजनी में रेड कोर के प्रोजेक्ट मैनेजर ओमवीर सिंह की कार, एक जनरेटर, टेंपो और वहीं सो रहे एक व्यक्ति की रजाई और चाय के खोखे सहित अन्य स्थानों पर नुकसान हुआ। केंद्र सरकार के पारित किए तीन कृषि अध्यादेशों के खिलाफ श्रीगंगानगर किसान समिति तथा अखिल भारतीय किसान सभा के संयुक्त तत्वाधान में रायसेनगर के उपखंड कार्यालय का घेराव किया गया। इस मौके पर बड़ी संख्या में किसान मौजूद हैं और प्रशासन ने भी सुरक्षा के माकूल प्रबंध कर रखे हैं। किसानों के पहले ही घेराव की घोषणा के चलते प्रशासन ने मिनी सचिवालय के बाहर बैरिकेडिंग करवा ली थी। इस मौके पर हुई सभा में वक्ताओं ने कहा कि केंद्र सरकार को ये कानून वापस लेने चाहिए। अगर उन्हें लगता है कि ये कानून किसानों के लिए फायदेमंद है तो उनके साथ सार्वजनिक रूप से चर्चा करनी चाहिए। राज्य सरकार द्वारा चलाए जा रहे नो मास्क नो एंट्री महाअभियान के तहत श्रीगंगानगर जिला प्रशासन द्वारा नो मास्क नो एग्जिट कार्यक्रम के तहत जिला कलेक्टर महावीर प्रसाद वर्मा व पुलिस अधीक्षक राजन दुष्यंत ने गसिंगपुर का दौरा किया। गसिंगपुर नगर पालिका में जनप्रतिनिधियों और अधिकारियों के साथ कोविड 19 संक्रमण की रोकथाम और बचाव को लेकर संवाद किया। इसके पश्चात जिला कलेक्टर व जिला पुलिस अधीक्षक गसिंगपुर की मंडी, सब्जी बाजार व मुख्य बाजार में बिना मास्क घूम रहे नागरिकों को समझाने के साथ उन्हें मास्क वितरित किए।
हनुमानगढ़ के खुइया थाना क्षेत्र में नाकाबंदी तोड़ने और पीछा कर रही पुलिस टीम पर फायरिंग करने के मामले में दो आरोपियों को गिरफ्तार किया है। प्रकरण के अन्य आरोपियों की गिरफ्तारी के लिए पुलिस प्रयासरत है। थाना प्रभारी हरबंस सिंह के अनुसार शुक्रवार अल सुबह करीब ढाई बजे मंदरपुरा गांव में बाछूसर तिराहे पर खुइया पुलिस टीम की नाकाबंदी थी और इसी दौरान एक कार नाकाबंदी तोड़कर वहां से भाग निकली। कार से पांच जने सवार थे। पुलिस ने कार का पीछा किया तो कार सवार लोगों ने टीम पर फायरिंग कर दी। श्रीगंगानगर जिले की सालोल शहर पुलिस ने ग्राम पंचायत कालवासिया का रिकॉर्ड खुर्द बुर्द करने के आरोप में ग्राम विकास अधिकारी सहित दो जनों पर मुकदमा दर्ज किया है। पुलिस के अनुसार गांव निवासी अनिल ने रिपोर्ट दी कि ग्राम विकास अधिकारी गुरमेल सिंह और परविंदर खीचड़ ने रिकॉर्ड को खुर्द-बुर्द कर दिया। श्रीगंगानगर जिले में जन स्वास्थ्य अभियांत्रिकी विभाग की ओर से एक भी अवैध वाणिज्यिक पेयजल कनेक्शन के मामले में कार्रवाई नहीं की है। विभाग का दावा है कि ऐसे मामलों में न तो किसी मीटर रीडर ने सूचना दी और न ही किसी फील्ड ऑफिसर अभियंता ने कार्रवाई की है। यह अनदेखी तब है जब विभाग के मंत्री डॉक्टर बी डी कल्ला ही जिले के प्रभारी मंत्री भी हैं। श्रीगंगानगर जिला मुख्यालय से एक आवेदन ने जन स्वास्थ्य अभियांत्रिकी विभाग वित्त कार्यालय श्रीगंगानगर से वित्तीय वर्ष 2019-20 तक जारी वाणिज्य जल संबंधों एवं इस दौरान काटे गए अवैध वाणिज्यिक जल संबंधों की जानकारी मांगी थी। इसके जवाब में विभाग ने वृत्त के नौ उपखंड क्षेत्रों में अवैध वाणिज्यिक जल संबंधों के मामलों में कार्यवाही शून्य बताई है। श्रीगंगानगर कलेक्ट्रेट परिसर में स्थित अटल सेवा केंद्र में संचालित ई मित्र कियोस्क पर लगाए गए आरोप जांच में प्रमाणित पाए गए हैं। जांच अधिकारी नायब तहसीलदार ने जांच रिपोर्ट एडीएम प्रशासन को सौंप दी है। ई मित्र कियोस्क के खिलाफ पिछले दिनों एक व्यक्ति ने जिला प्रशासन को शिकायत की थी। जिला प्रशासन से मिली जानकारी के अनुसार सुख सागर कॉलोनी निवासी प्रहलाद दास नाथ ने शिकायत की कि आधार कार्ड बनवाने के लिए प्रति फॉर्म दस रुपए वसूले जाते हैं, जबकि फॉर्म निशुल्क है। फॉर्म भरते समय कोई गलती हो जाए तो त्रुटि करने पर फॉर्म अस्वीकार कर दिया जाता है। दस्तावेजों की कलर फोटो करवाने पर बाध्य किया जाता है और इसकी एवज में प्रति पेज बीस रुपए चार्ज किया जाता है। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही और फिर हाजिर होंगे तमाम बड़ी खबरों के साथ।
SBT News के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें। धन्यवाद।